हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास फोर की हिंदी ग्रामर का पाठ आठ, जो है क्रिया। क्रिया का मतलब होता है कोई काम करना, मतलब क्रिया उसे कहते हैं जो किसी काम करने का बोध कराते हैं, ठीक है, कि हम कोई काम करा रहे हैं। जैसे पढ़ना, लिखना, दौड़ना, पौधे लगाना, तो उसमें जो लगाना है वो क्या है, क्रिया है, क्योंकि हम कोई काम कर रहे हैं। झूलना, खेलना, बातें करना, उड़ना, तो ये सब बातें क्या हैं, ये सब चीज़ें क्या हैं, क्रिया, जो हमें किस चीज़ का बोध कराती हैं, क्या बताती हैं कि हम कोई काम कर रहे हैं, तो उसको हम क्या कहेंगे, क्रिया। अब आपके सामने एक पिक्चर है, आप ये देख सकते हैं, एक गार्डन में दो लेडीज़ बैठी हुई हैं, बच्चे खेल रहे हैं, माली पौधे लगा रहा है, कुछ बच्चे झूल रहे हैं और कुछ बच्चे क्या कर रहे हैं, पतंग भी उड़ा रहे हैं। तो अब आपको इसके नीचे कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए नजर आएंगे। माली पौधा लगा रहा है, रवि क्रिकेट खेल रहा है, दिनेश पतंग उड़ा रहा है, फूल खिले हैं, बच्चे झूल रहे हैं, महिलाएं बातें कर रही हैं। अब इन जो सेंटेंसेस हमने पढ़े हैं, इन सेंटेंसेस में जो ये रेड कलर से लिखा हुआ है, ये सब क्या है, ये सारी क्या है आपकी क्रियाएं। लगा रहा है मतलब लगाने का काम हो रहा है, यहाँ खेलने का काम, यहाँ उड़ने का काम, खिलने, यहाँ पर झूलने का और यहाँ पर बातें करने का। तो कोई ना कोई काम हो रहा है। जब कोई ना कोई काम होता है तो वहाँ क्या होता है, क्रिया। बच्चों, क्या तुमने रंगीन शब्दों की विशेषता को समझा? क्या आपने इसकी विशेषता को समझा, मतलब इसकी इंपॉर्टेंस को समझा? सभी रंगीन शब्द किसी ना किसी कार्य के करने या होने का संकेत दे रहे हैं। मतलब कि हमें इन सेंटेंसेस से क्या पता चल रहा है कि या तो कोई काम हो रहा है, ठीक है, या कोई काम होने वाला है, ठीक है। इस तरीके के कोई भी सेंटेंसेस होंगे तो उससे क्या पता वो क्या होगी, क्रिया होगी। ये सभी क्या है, क्रिया शब्द है। जिन शब्दों से क्रिया किसी भी कार्य का करना या होना पाया जाता है उसे क्या कहते हैं हम, क्रिया कहते हैं। बच्चों, क्रिया के बिना वाक्य अधूरे व अर्थहीन अर्थहीन हो जाते हैं। अर्थहीन मतलब जिसका कोई अर्थ ही ना हो, उस सेंटेंस का कोई अर्थ ही नहीं होता है जहाँ पर क्रिया ना हो, ठीक है। क्रिया को हम इंग्लिश में वर्ब कहते हैं, तो वर्ब के बिना तो कोई भी सेंटेंस कंप्लीट नहीं है, ठीक है। ऐसे ही आप हिंदी में जब पढ़ते हैं तो हम उसको क्रिया पढ़ते हैं, तो क्रिया में क्या होगा, सेंटेंस तो कभी भी कंप्लीट नहीं होगा। जब इंग्लिश में कंप्लीट नहीं हो सकता तो हिंदी में कैसे कंप्लीट हो जाएगा बगैर क्रिया के। जैसे माताजी खाना, तो ये अधूरा सेंटेंस है, जब तक हम इसको पूरा नहीं करेंगे, माताजी खाना खा रही हैं, माला पत्र, ये भी अधूरा सेंटेंस है, माला पत्र पढ़ रही है या माला पत्र लिख रही है, राहुल पुस्तक पढ़ रहा है, चिड़िया घोंसला बना रही है। तो इस तरीके से आप क्या है, जब तक आप कोई भी क्रिया नहीं लगाएंगे तो ये क्या होगा, ये सेंटेंस अधूरा रह जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर क्या है, ये सेंटेंसेस कंप्लीट करके लिखे गए हैं ताकि आपको इनका प्रॉपर मीनिंग पता चल जाए कि जब हम क्रिया लगा देते हैं तो वो सेंटेंस किस तरीके से नजर आते हैं। अब तुम्हें इन वाक्यों के सही अर्थ का ज्ञान हो रहा होगा, कारण अब इन वाक्यों में क्रिया शब्द जोड़ दिए गए हैं। वाक्य में प्रयोग की जा रही क्रिया एक शब्द की भी हो सकती है और एक से अधिक शब्दों की भी हो सकती है। मतलब कि अगर आप, जैसे हमने यहाँ लिखा था माताजी खाना, तो यहाँ पर हमने क्या है, पका रही हैं या फिर खा रही हैं, ऐसे लिख सकते थे हम, ठीक है। या तो ये हमने एक बड़ा सा सेंटेंस हो गया जो हमने लिखा है पका रही हैं, लेकिन क्रिया एक वर्ड की भी हो सकती है। जैसे कि हम यहाँ पर किसी से कहते हैं अनिल पढ़, मोहन खाना खा, तो ये क्या है, वन वर्ड वाली क्रिया है, ठीक है। मदन झाड़ू लगा, तो ये क्या है, सारी वन वर्ड वाली क्रिया है, ठीक है। और ये क्या है, बहुत सारे वर्ड्स हैं इसमें, इन क्रियाओं में। तो ऊपर लिखे प्रत्येक वाक्य में क्रिया केवल एक शब्द की है। पढ़ मतलब पढ़ना, खा मतलब खाना, लगा मतलब लगाना। एक शब्द की ये क्रियाएं भी वाक्य को पूर्ण कर रही हैं, ठीक है। मतलब इससे आपको पूरा सेंटेंस पता चल रहा है कि क्या कहना चाह रहा है बंदा। अब कुछ यहाँ पर ये वाले सेंटेंसेस है, माया पुस्तक पढ़ रही है, माला खाना खा रही है, बच्चे पतंग उड़ा रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है, हमें पूरे जो वाक्य हैं, पूरे जो सेंटेंसेस है, उसका क्या पता चल रहा है, पूरी क्रिया का बोध पता चल रहा है, पूरा अर्थ स्पष्ट हो रहा है कि वो किस तरीके से क्या काम कर रहे हैं, ठीक है। क्रिया के संबंध में ध्यान देने कुछ बातें हैं कि हमें किस बातों का ध्यान रखना चाहिए। लिंग के आधार पर क्रिया के रूप में परिवर्तन। अब आप लिंग के आधार पर कैसे रूप में परिवर्तन मतलब चेंजेस ला सकते हो। परिवर्तन मतलब होता है चेंजेस लाना। आधार पर मतलब उसके बेस्ड, लिंग के बेस पे हम कैसे क्या कर सकते हैं, चेंजेस ला सकते हैं क्रिया में। अब देखो, लिंग हमने पढ़ा था, लिंग कितने तरीके के होते हैं, दो तरीके के होते हैं। तो पुल्लिंग हमने देखा दो तरह के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। तो स्त्रीलिंग में क्या होता है, जो स्त्री का बोध कराता है। पुल्लिंग कौन सा होता है, जो मेल जाति का बोध कराता है, जो पुरुष का बोध कराता है, ठीक है। तो अब देखो, लड़का खेल रहा है और यहाँ पर है लड़की खेल रही है। जब हमने लिंग पढ़े थे तो हमने बताया था कि लड़के के लिए हमेशा आएगा रहा आएगा और लड़की के लिए रही आएगा, ठीक है। ऐसे ही भुवन बाजार जा रहा है, भावना बाजार जा रही है, माताजी खाना खा रही हैं, पिताजी खाना खा रहे हैं। तो डिफरेंस आ जाता है पढ़ने में। वचन के आधार पर कैसे, एक वचन और बहुवचन दो तरीके के होते हैं, ठीक है। वचन तो वह पढ़ रहा है, वे पढ़ रहे हैं, वे मतलब बहुत सारे लोग पढ़ रहे हैं, तो हम क्या लगाएंगे, वे। वह हमने कब लगाया, जब हमने एक की बात करी। ऐसे ही वह खेलेगा, वे खेलेंगे।
मैं चलूँगा, हम चलेंगे। तो ये सारे इधर वाले जो थे वो सारे क्या है, एक वचन है, और इधर वाले का सब क्या है, बहुवचन। अब आप देखो क्रिया का परिवार बहुत बड़ा है, मतलब क्रिया का जो परिवार है वो बहुत ज़्यादा बड़ा है। इसमें क्रियाएं वाक्य अपना रूप बदल बदल कर भी आती हैं, जैसे सोना, सोया, सोए, सोएगा, सोएंगे। हम एक ही वर्ड को कितने तरीके से यूज़ कर सकते हैं ये यहाँ पर दिखाया गया है। अब आप देखो वर्ड्स हैं आपके सोना, रोना, धोना, लिखना, जाना, आना, खाना, पढ़ना, तोड़ना, डरना, उठाना, खिलाना, हंसना, ठीक है। ये आपके क्या हैं, सारे क्रियाएं हैं। अब इन क्रियाओं को आप कितने तरीके से यूज़ कर सकते हैं वो आप यहाँ पर देख लीजिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात तरीके से आप किसी भी क्रिया को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसको मिला के आपकी पूरी हो गई सात क्रियाएं हैं, ठीक है। तो आपका सोना सोना ही रहेगा, सोई, सोएगी, सोएंगे, कोई भी कह दो, सो तो रहा ही है ना। तो क्रिया का मीनिंग चेंज नहीं होगा, क्रिया की बदल बदल कर आप देख सकते हैं कि वो उनको वाक्यों के वाक्यों के आधार पर उसको बदल दिया जाएगा बस, लेकिन क्रिया वही रहेगी। अब इसका हम कुछ अभ्यास प्रश्न कर लेते हैं। क्रिया किसे कहते हैं? क्रिया किसे कहते हैं? ये हमने सबसे पहले पढ़ा था, जब किसी काम करने का बोध होता है तो हम उसे क्या करते हैं, क्रिया कहते हैं। बिना क्रिया के वाक्य कैसे हो जाते हैं? बिना क्रिया के वाक्य अधूरे रह जाते हैं, उनका कोई मीनिंग नहीं होता है। किस आधार पर क्रिया का रूप परिवर्तित होता है? किसके आधार पर क्रिया का रूप परिवर्तित होता है? हमने अभी पढ़ा था कि लिंग के आधार पर क्रिया के रूप में परिवर्तन आ जाता है, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग हमने पढ़ा था, ठीक है। उसके बाद आप देखिए उचित क्रिया शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। बंदर पेड़ पर क्या कर रहा है, उछल रहा है, ठीक है। चिड़िया घोंसला बना रही है। संजय पुस्तक पढ़ता है। पिताजी दफ्तर जाते हैं। कुम्हार बर्तन बनाता है। बिल्ली चूहे के पीछे दौड़ रही है। चित्रों को देखकर बताइए कि कौन क्या कर रहा है। किसान हल चला रहा है, लड़का खेल रहा है, लड़की बाजार जा रही है, चिड़िया उड़ रही है, सूरज उग रहा है, गार्ड झंडी चला रहा है, झंडी हिला रहा है या फिर झंडी दिखा रहा है, ठीक है। चला रहा नहीं आएगा यहाँ पर, दिखा रहा है। अब यहाँ पर आएगा दिए गए क्रिया शब्द क्रिया शब्दों से वाक्य बनाइए। लिख, मैं लिख रही हूँ। पढ़, रोहन पढ़ रहा है। चल, गीता चल रही है। स्पेलिंग मिस्टेक है, गा पे बड़ी की मात्रा आएगी। गा, कोयल गा रही है। नाच, मोर नाच रहा है। उड़, चिड़िया उड़ रही है।
नेक्स्ट है, चित्रों को उचित क्रिया शब्दों के साथ जोड़िए। जैसे यहाँ पे आप देखें, सिल रहा है, मोर नाच रहा है, कुत्ता भौंक रहा है, चिड़िया उड़ रही है, धोबी कपड़े धो रहा है, मुर्गा, मुर्गी दाना चुग रहा है, मुर्गा दाना चुग रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पिक्चर्स के साथ आपको क्रियाओं को मैच करना था। तो इस तरीके से आपका ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाता है। अब फिर हम नेक्स्ट चैप्टर करेंगे, तब तक के लिए शुक्रिया।